कि हम बात करते हैं आज हम बात कर रहे हैं कि हमारा चुछ प्रोग्राम है हम अपने प्रोग्राम को डिवाइट कर देता हैं बेसिकली आपके मॉड्यून्स के अंदर जिसको हम गाप सकते हैं कि आपके प्रोसीजर्स और आपके क्यों कर देते हो इससे सबसे पहला फाइदा यह होता है कोड की वी यूजिबिलिटी बढ़ जाते है दूसरा फाइदा लेस चांसेस ऑफ एर्रस हो जाते हैं कैन भी टेस्टेश्ट एंड डीवर्ग इंडिविज्विज्विली और एजियर टू मेंटेञ यह तीन चांग कोई चीज़ें मैंने जो लिखी है शायद अभी सर के उपर से जाएं लेकि छोज़ देना हम आते हैं कि इसका फाइदा क्या होगा और इसके दे मुझा अगें किसने किसी लैंविज्विज का हल्प लेनी बढ़ेगी का कि समझा सकूँ शुब करणा के अब बात या जाती के सब आपने फोज़ेज्विज भी लिखा और आपने फंग्शिज्ञ भी लिखा डोनों में फ़र्ट क्या है कोई बता सकता है कि फंक्शिज्ञ में एक रिटेर्न ले डिू दी जब आप प्रसिज्ञ की हिबाद पादे हो तु प्रॉसीर होता क्या है? a small program designed to perform a specific task ठीक है फिर मेरे पास functions में आ जाते हैं to functions can functions are also a program a small program design to perform a task but it always return a value आपके पर हमेशा value return में आती है यहां पर तो उसकी वजा है आपने maths कहना अगर function पढ़ा हो f of x is equals to 3x plus 4 पिरे यहां आपके पास एक function है इस function को कैसे चलाता है मैं एक x की value दोंगा यह मुझे एक value return करके देगा मैं इसको दूसरी x की value दोंगा कुछ और तो यह मुझे एक और value return करके देगा तो function देगा चाहे maths में हो, CS में हो या कहीं पे भी हो, आप उसको कोई एक value देते हो, वह आपको इन रिटन एक value दे देता है यह फंक्शन का काम है function by nature हमेशे value return करता है तो अगर आपने function बनाते हुए value return नहीं की तो आपका वो function ही नहीं है अप्टर वह प्रोग्रामिंग में करके दिखाऊंगा जब तक मैं return का keyword नहीं लिखूंगा function के नाम में error आ रहा हूँ क्योंकि function by nature it always return a value procedure return नहीं होता दोनों को बलाने का तरीका भी अलग होता है अब एक और मस्टा आता है अब बात यह के सब आप function procedure जो यह बाते कर रहा है कि बन्थे कैसे और होते है कि शड़े क्या है구alkund नहीं है नहीं अब तक जितने प्रोग्राम से थो हैए वह सारे के सारे देखा जाए तो procedures ही थे सभी हम अब तक जितन प्रोग्राम लखे थे लिए स्वरिट का प्रोग्राम दिखा है यह suppose गरो मैंने एक प्रोग्राम लिखा आँ अच्छा हम बता रहा हूं कि प्रोसीजर लिखते कैसे हैं आपने प्रोसीजर लिखा एड के नाम से ब्रैकेट ओबिन ब्रैकेट क्लोड दिस मीन्स कि यहां पर फिलहाल देर आर नो आर्गूमेंट आर्गूमेंट्स कहलो यहां पैरामीटर के पैरामीटर का मतलब क्या होता है जो वैल्यू पास होती है फिलहाल अभी हम इस पर डिपेट नहीं करा भी हम प्रोसीजर बनाना सीख रहे हैं फिर हम आर्गूमेंट्स पर याद हो तो हम अगर राइट का फंक्शन लिखते थे जो बिल्ट-इन था उसमें देस कॉमा देस दो दो पैरामीटर बेचते थे हैं कि याद है कि कभी साथ यसा इताहीं सरे वापस बोने पीटा पैरामीटर की यवारे में याद दिला रहा हूं कि हम राइट का फंक्शन अगर यूज करते थे तो ब्रैकेट में दो वैल्यू कि यह वैल्यू जो ब्रैकेट में लिखी जाती थी यह क्या होती थी पैरामीटर और यह था क्या में राइट फंक्शन था यह वैल्यू को रिटर्न करता था याद आया कुछ यह भी भी नहीं आया आगया तो अभी फिलहाल में जो प्रसीजर लिख रहा हूं एड का उसमें कोई पैरमीटर नहीं है आपने लिखा इंपूर्ट नमवन मैं कोई प्राउंड यूज नहीं कर रहा समझाने के लिए सिर्फ डैरेक्ट प्रगाम लिख रहा हूं कर रहा हूं हम ऐसा प्रग्राम लिखते रहा है इसको मैंने क्या कर दिया एक पैकेज में बना दिया मना एक प्रसीजर में कर दिया अब मुझे जब भी तो नमबर का एडिशन लेना होगा ना मुझे इन लाइन को लिखने की जरुवत नहीं है मैं सिर्फ क्या लिखूंगा मैं सिर्फ लिखूंगा कॉल इसको कॉल करना है एड को जैसे ही मैंने ये लाइन लिखी आटोमेटिकली मेजा जो कंप्यूटर मेरा प्रोग्राम है वो क्या होगा इन लाइन को ले आएगा खुद ले आएगा सिर्फ एक दफार लिखना है बार बार उसको बुला सकते हो तो कोड की लिए बढ़ जाती यह प्रोसीजर लिखने का तरीका आप नॉर्मल प्रोग्राम लिखने करें कि बाद सिर्थ उसके टॉप पर सीजर व्यद्ष का नाम अगर को पहला मीटर है तो पिरामीटर को डिफाइंद लिफाइन का रखी जोड़ गहर लोग वेन एक मैं err कि इनको करना होते हैं इनको बैटा इसको को फिरेर करना होते हैं क्या न सब्सक्राइब नहीं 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 यह प्रोसीजर का हेडर समझ देक्लेरेशन नहीं इसी को मैं थोड़ा सा प्रोसीजर कभी चलता नहीं है जब तक उसको बलाओ नहीं में हमेशा होता है यह तीन चार है अगर कोई कोई क्वेरी हो इसाल जो भी आप भी मौशूब हैं सब के लिए कह रहा हूं अगर कहीं कोई मसला है मुझे वहीं रोपना क्योंकि देखो यह कॉंसेप्स क्रिटिकल है आपके एटू में बहुत करें ना है मुझे बता देना स्क्रीन शेर हो रही है लैप टॉप के अगर हो तो बता देना है और यह यह जो मैं एप्लिकेशन यूस कर रहा हूं डैट इस यह विजुल स्टूडियो इसलिए में यह यह विजुल करेंगी टॉप कर रहा हूं उनको डैट ली किया जाता है या बट सारी चीज़ा है यह आपके अलेवलों सूटो जों हैं लिए जदे करेंगे तो इसलिए में यहां पर यह यह आप यह उंपर यह आप्या पर यहां एं फंक्शन फूंक्सिन अ उनलाइन एस हम जितना काम करेंगे वह सारे का सारा कंसोल मोड़ पर होता है इस प्रोग्राम को बना रहा है वीपी में याद रहे प्रोशीजर की जगा हम सब लिखते हैं इस प्रोग्राम मेरा बन गया है मॉडियूल्स होड़ क्या लिखावा है सब का मतलब किया होता है इस वजहा से यह लेका आपने डेंप क्या क्या चीज़े थी नम वन नम टू सम एज यह आता है इंटेजर पाइजन करने डेक्लेरेशन होती ही नहीं है मैंने अब यहां पर ग्रीन में सूडो गोड लिखता जा रहा हूं साथ साथ नम वन नम टू सम टेटाइब क्या है इंटेजर कंसोल डॉट राइट का मतलब होता है आउटपट कर रहा हूं इसलिए यहां पर यह चीज़ा आ रही है यह बिसिकली क्या हो गया मैंने लिखा है आउटपट एंटर नम वन फिर इंपुड यहां पर लिया जाता है पहले वेरियेबल का नाम आता है कंसोल डॉट रीड रीड लाइन का मतलब होता है इंपुड अगर सूडो गोड में लिखा जाए तो सूडो गोड मतलब है मैंने यह लिखा है एंटर नम्टू यहांदर शीजर क्लेर एंटर मैंने लिखा सम इस एक्वल सुनम फ्लस नम्टू एड कर दिया कंसोल डॉट राइप लाइन इस सम और यह कुछ नहीं सिर्फ सम की हटिंग डाल दें संग एंपरसें संग बिसिकली यहां पर आप जब सूडो गोड में लिखा आप में लिखा आउट पूर्ट संग पार्मा संग इसमें कोई चेंज नहीं है इसमें कोई चेंज नहीं है कि यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कंसोल डॉट राइट लाइट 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 का मतलब क्या होता है है आउट पूर्ट है राइट साट पर सूडो को लिखा है ताकर आपको पंड़ने में असान सब में का मतलब है प्रोसीजर में एंड प्रोसीजर यह क्या है प्रोसीजर एंड ब्रैकेट ब्रैकेट क्लोस और एंड सब की जगा मैंने यहां पर लिख दिया एंड प्रोसीजर अब बीटा मुझे बात बताओ आप लोगों के हिसाब से राइट साइट पर इसको सूडो कोड सबको पढ़ना आते हैं अगर आपको प्रोग्राम वी भी नहीं समझा रही वी भी की कोड्स नहीं समझा रहे तो राइट पर सूडो कोड लिखा हुआ अपने लिखना तो सू अपने इंपूट से पहले आउट पूट इन लिख रहे हैं अब यह मैसेज प्रेंट करने के लिए लिए चलो एक सेकंडिक्री मुश्किल में आजाओ इसको और आप रहे हैं तो फिर यह कॉल में पर जो आप अर्गूमेंट्स केरें इनका क्या फाइदा हुआ आज़िए आज़िए पर आता हो ना विटा एक सेकंड अभी आर्गूमेंट्स को छोड़ दो परमेटर की बात करो नो परमेटर को तो तो भूल जाओ जैसा फिल्हाल जो तुम बूच रहते हैं मैं उसका बात का जवाब देता हूं आपको मेरे पास दो चीज़े लिखी वी हैं दो प्रोसीजर आ रहे हैं एक प्रोसीजर में मैंने क्या उट्पूट किया है कभीर है लर्ड और दूसर तैस्सएडर में जैस जब मैं स्क्राइब को मैं इस सथा ऐड बरी को रन करता हूं तो क्या चीज आउट पूट होनी चाहिए हेलो वर्ल्ड दिस टैस्ट प्रॉसीजर या दो नो दोनों होने चाहिए इसी प्रोग्राम के अंदर एक जगा पर आउट्पुट इस टैस्ट प्रॉसीजर लिखा हुआ है तो में स्कीन पर क्या लिखा वाना चाहिए दिस टैस्ट प्रॉसीजर हेलो वर्ल्ड या अप दोनों कि सब्सक्राइब दोनों को साथ एक्जिक्यूट करें यह एक ही पैकेज बना हुआ है ना यह एक ही मॉड्यूल है यह साथ एक्जिक्यूट होगा अच्छा से यह मॉड्यूल वन के अंदर है साथ चला कर दिखा रहा हुआ क्या लिखा वार रहा है इस टैस्ट प्रोसीजर कांग यह वह भी तो अब पूट गया दा मैंने वह उसके उसमें नहीं और यह कहना में बड़ दोनों प्रसीजर इवरेंट इस तिंक आए को फ़क्त नी कुड़ता प्रसीजर डिफेंट है एक और प्रसीजर बना देता हूं सब टेस्टू अ कंसोल ड़ाइड लाइड लाइन इस इस सेकिंड टेस्ट प्रसीजर अब वापश चला जाता हूं किया लिखा हो आ रहा है बीदी कि अब भी हेलो वर्ड आ रहा है क्यों ऐसा क्या मसला आ रहा है इसके साथ इसका सबसे बड़ा इशू यह आ रहा है अब मैं मुझे यह चीज़ समझानी थी वह मैंने तुम्हों को एडिशन वाला जो लिख दिया था प्रसीजर उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं तो में तो मुझे तुम्हों को प्रसीजर का पताना था यहां पर आपका जो कंप्यूटर है मतलब जब आपने में लिखा है ना यह सिर्फ और सिर्फ किसको एक्जिक्यूट करेगा में प्रसीजर इस ऑल्वेज एक्जिक्यूट तो फिर बात यहां थी कि सर्थ आपने भागी टेस्ट वन टेस्ट टू यह टेस्ट टेस्ट टू बनाने का फायदा क्या हुआ पिटा जब तक इन प्रसीजर को इसमें बुलाया नहीं जाएगा बुलाने का मतलब कॉल नहीं करोगे तब तक आपके यह बाकी प्रोसीजर में जो कुछ भी लिखा हुआ है आपके कंपाइलर को उससे कोई फर्ट नहीं पड़ता मतलब के अगर मैं यहाँ पे अब देखो मैंने लेखा कॉल टेस्ट अब चला गए देखो आगया प्रेजी रापिज बताना क्या बूल जाता है कि मैं कह रहा था बेटा आपने यह देखो मेरे पास अगरा जो कंपाइलर वो सिर्फ किसको पड़ता है जो इन दो के बीच में लिखा हुआ होता है इस दो के बीच में लिखा हुआ था कॉल गंसोल डॉट राइड मतला आउट्पुट हेलो वर्ल्ड तो मेरी स्कीन पर क्या लिखा हुआ रहा था जैसे ही मैंने इसको कॉल किया किसको टेस्ट को तो अब यह क्या करेगा में के अंदर कॉल किया ना यह टेस्ट को ढूंबने जाएगा यहां पड़ा हुआ है अब इस टेस्ट के अंदर जो कुछ है वह भी आउट्पुट कर देगा क्यूंकि मैंने में में टेस्ट भी डालता है तो पर आ जाएगा वह भी एक्जाट्टी क्यूंकि अब तक मैंने इसको में में कॉल नहीं किया था कि अगर हम इनका ओर्डर चेंज करते हैं तो भी ऐसा ही रहे गया उसमें फिर चेंज रहेगा सब जैसे में की जगह अगर आप सब टेस्ट पहले दिखते तो वह सब टेस्ट को पढ़ता हाँ नहीं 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 वह पढ़ता सिर्व इस नाम को है में को करें दिखेतें ते यह को एजिए कंपाइलर का काम ही है इसको नहीं कर सकता हो शाहिए अब हिसाब से क्या होना चाहिए और टेस्ट टू के नहीं और टेस्ट को बलाना चाहिए यह में बिटा कीवर्ड है आपने देखा था जब मैंने खोला था तो सब में ऑटमेटिक ली बाइट डिफॉल्ट लिखा हुआ कि यहाद है कि वह अच्छा सभी से अब यहां पर देखो अगें टेस्ट टू अलगे उपर है लेकिन एक्जीक्यूट क्या हुआ है अब मैं अगर टेस्ट टू को यहां पर बुला लूँ है मैंने का कॉल बी का वो है ना के वर्ट मतब सुड़ो कोट में तो में वागर नियुक्त अगर एक्जाइमिनर कभी बोल दे कुछ इस सथाह का तो आपने बताना है उसको कि प्रोसीजन में से एक्जिक्यूट होता ह अब देखना है सब अब देखना है सब अब देखना है लिखते हैं सी मैं भी डेफ अगरा लिख जयते हैं हं तो वहां यह कीवर्ड चेंज हो जाए गलू में जो लिखाव है यह सकता है ब्लाइक वाली चीज यह जो मैंने यह नहीं होगा में मैं नहीं रगा जावा में रहते है तो यह और सर अगर हम मेन को हटा के कोई और नाम देख दें जिसे आपने टेस्ट टू दिखाया हम टेस्ट सही कर दें तो फिर कुछ भी नहीं पड़ेगा ये गह रहो जी देख लो क्या किया रहा है बिल्ट इन इस वर बिल्ड एर्रस कि एक्जिक्यूट करने के लिए उसके मेन ही नहीं है अब आपने यहां पर देख लो क्या रहा है तुसरें को सिंटेक्स कहेंगे न यह देखो न कि बदार रहा है हम सरी सरी कह रहा है मेन ही नहीं मिला हुज है कि आप रहा है है हमारे बाकी आगे पे कि प्रोसीजर्स को कॉल करने का तरीका क्या था पर अब तुम्हारी बात आ जाती है यह इसा गुड़ा रहा हूँ भी कि मैं का सब में बना देता हैं कि अब आजाओ आप अपने कि एक और प्रोसीजर बिनाने पर मैं पर ले लिख जेता हुँ था कि समझाए कि अम सब्सक्राइब क्या रहे हैं क्योंकि एक कमेंट का मतलब कमेंट होता है कमेंट एक्जामिन नहीं पढ़ता लिए क्वेश्चिन एस राइटर प्रोग्राम which has six modules six procedures or functions साथ ही कर देता है अब आप क्या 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 चीज़ हो सकती है कर दो चीज़ लोगे और एक चीज आउटपुट करो गया ऐसा ही होगा तो उसके लिए आप देखो मैं पूरा छोड़े छोड़े से छोड़े छोड़े प्रसीज़ फंक्शन फंक्शन भी इसी के साथ बनाकर बता दूब आपको मैंने कहा सब इंपट नंबर उसमें मैंने कहा कंसोल डॉट राइट एंटर नंबर वन और यहां पर मैंने एक प्रग्राम को रोखने के लिए कंसोल डॉट रीट की लगा दी इस प्रग्राम को चलाता हूं कि यसा लिखाव आ रहा है एंटर नंबर वन मैंने उसमें नंबर डाला अगर मैं यह लाइन आउपट वाली कंसोल राइट लाइन का मतलब आउपट था न यह हटा देता हूं यह प्रग्राम मेरा चला क्या हो रहा है सर आप कुछ भी इंपट कर सेते हैं नंबर बगएर उसको लगए नंबर अभी भी नंबर ही एक्सप्ट करेगा लेकिन वो मुझे मैसेज लिखावा नहीं देरा तो इंपट से पहले मैं आउपट का मैसेज लिख देता था हम लैंविज केंदे जब हम सुडो को लेख रहोते हैं उसको एक लाइम में कर देते हैं हम कैसे लिख देते थे सुडो कोड में अम ऐसे लिखते थे इंपूर एंटर नंबर पामा नमवन याद है है बीशक्विय क्राइब रहें ह में अलग लग लग करके लेखना पड़ता है मैं आउटपिड लग लेख रहा हो यहे वाला और पिर इनपुड आलग कर रहा हूं कर इंडर आ वह थी नहीं रहा है आप इस तंह भी लिखोंगे एक्सप्टबल है अलग कर दिखोंगे एक्स चीज देख लो साथ तुम्हारा पेरामीटर वाला जवाब भी मैं साथ भी देट हूँगा टेस्ट मॉडियूल से काम करते हैं कैसे बात में कराते हैं के अब तुम लोग को जो है वो स्कोप और वीरियबल बतागा श्कोप और वरियबल दो होते हैं एक होता है ग्लोबल वेरियबल और एक होता है लोकाल वेरियर उन्हां सब्सक्राइब करें लोकल वेडियेबल लोकल वेडियेबल लोकत किसी एक चीज में यूज़ोते हैं जैसे कि आप बताने समझाओ ना बोला सही है तुम ने थोड़ा वाज बताया वाट सम्झाना निया था विटा मैंने यहां पर दिम नेन एस स्ट्रेंग गिया और यहां पर मैंने नेम की वैलू कर दी वासे मोहमद वासे ओके और यहां लाके मैंने किया कंसोल डॉट राइट लाइन अधिड़न के डेफिनेशन से वहरा दिखा दी जेगो अहां मैं लिखता हों उपके टेंशन में नहीं तक क्या मैंने नेम आ रहा है मैंने की नीचे क्या रहे है यहां पर आ अधे दिखा रहे है एजर दिखा रहा है क्यों आपने उसको डिक देर नहीं किया आपके आपके सामने नहीं नहीं बट वो किसी और उसके दिये ना वो उस प्रोसीजर के शाहिद नहीं है यह जो मेरा माई नेम है कि इस इस माई लोकल वेरियेबल का मतलब यह हुआ कि यह विदिन है कौन से फंक्शन के ने डिफाइन हुआ है मेरे में के फंक्शन में डिफाइन हुआ है उसके अंदर है ना देंज यह मेरा मतलब यह माई नेम इस ओन्ली एक से लेडिन में पॉसीजर वाइब को एपकर लोकल सब्क्राइब कर सकते में यहां यहां कहीं भी यूज नहीं कर सकता है अगर मैं माई नेम का वेडियेबल एक और यहां पर बना दूँ आपके यहां पर दिम माई नेम स्ट्रेंग और यहां पर मैंने माई नेम की वैजू डाल दी कम्प्यूटर साइंट तो अब बता हूँ जब मैं यहां पर लिखता हूँ कंसोल डॉट राइट लाइन माई नेम तो क्या उपड़ होगा मेरा जब मैं आउटपुट करूंगा तो आउटपुट में स्कीन पर क्या लिखावाएगा मेंवाला मेंवाला पहली बात क्यूंकि मैंने अपने क्या करता है टेस्ट वाले प्रोसीजर को बलाया नहीं है इसको कॉल नहीं किया तो इसका कोई लेना देना नहीं है प्लस यह जो माई नेम है यह मेरा एक local variable था तो यह भी local variable ही है इसी के अंदर इसको access किया जा रहा है यह जो my name है यह भी एक local variable है यह within what access किया जा सकता है यह सिर्वर सर्फ test one के अंदर use किया जा सकता है test one के बार इसकी ना कोई value है ना इसको कोई access कर सकता है तो local variable का मतलब यह हुआ कि local variable आपके कौन से variables होते हैं विछ है only access within that particular module ऐस इन विज यहाँ पर हम यह लग सकते हैं ओ लोकल बेरियेबल के बारे में यह दीज वेरियेबल्स are only access within a module in which they are declared. these variables are access from procedure function image data from any procedure और फॉंक्शन इन ऑप्र विटा लोकल वेडियबल के बारे में क्लिर आ गिया कि विदिन डेड मॉडिल विदिन डेड प्रोसीजर काम करेगा उसके बाहर नहीं काम कर सकता इस एक एक इस ले लो अलो जी तो ग्लोबल वेडियबल कैसे बनता है global variable बनता है किसी भी procedure ये किसी भी function का part नहीं होता ना है वो main का ना कोई और का उसको कैसे बनाते हो आप main के उपपर बना देते हो आपने यहाँ पर लेखा my subject as string यह क्या हो गया यह मेरा global वेडिबल हो गया अब देखो मैं यहां पर लिखता हूं my subject is equals to computer science मैं में टेस्ट वन में आया मैं सब्जेक का रहा है माई सब्जेक इस इक्वल्स टू physics ग्लोबल समझाया देखो ग्लोबल को मैंने डिक्लेर कहां पे किया है बाहर किया है कि किसी का पार्ट नहीं है यहां पे भी यूज कर लिया यहां पे भी यूज कर लिया है हाँ अगर मैं यहां पे आउट्पुट करूंगा बताओ आउट्पुट क्या हुआ कंप्यूटर साइन्स या फिजिक्स कंप्यूटर साइन्स और अब बताओ अगर मैं पेटा आउट्पुट एक ही लिखा तो एक ही आउट्पुट होगा बताओ फिजिक्स होगा या फिजिक्स होगा इस फिजिक्स कंप्यूटर साइन्स होगा क्यों वज़ा बताओ कि वज़ा समझा सकता है कि कॉल एंड में होता है कि मैं अब तुम कह रहे हो कॉल एंड में होता है तो बिटा अब यहां देखो मैं यहां पर अगर आउट्पुट कर दूंग कर दिया मतलब हटा दिया अब देखो कि आगिया फिर्ट कॉल एंड या उससे कोई फ्रक्ट नहीं पड़ता में के अंदर कॉल होती है कॉल दो बाकी जगा भी हो सकती है लेकिन सब्सक्राइब में वाला होता है हुआ क्या है क्या बिटा क्यों नहीं हुआ आप ने में को एक्जेक्यूट किया केंप्यूटर चलता है लाइन बै लाइन पहली लाइन कौन सी रीट करेगा कॉल टैस्ट वन जब आप कहां चले गए जब इसको गुलाया तो ये इसके पास आ गया test1 test1 ने क्या किया physics my subject है अब याद करो ये देखो my subject जो है आपका ये एक ही variable है कौन सा ये रहा ये दोनों जगा access हो रहा था पहले हमने इसकी value क्या कर दी physics कर दी n sub पे आए n sub मुझे वापस कहां ले जाएगा इसी line पे अब ये next line पे गया next line क्या कह रही है my subject की value computer science कर दो physics से overwrite होगे अब क्या होगे वापस computer science हो गया तो जब मैंने output किया तो उसक्त जो last value जी उसने वो मुझे output करके दिखा दी कह रहे इसी को जब मैं घुमा दूँ मतलब call test को test one को अगर मैं बात में लिख दो तो क्या होगा अब पहले वो my subject की value क्या करेगा computer science करेगा फिर जब आप call करोगे तो call के बास वो यहां गया उसने physics को save करा दिया my subject में computer science को override करके यह क्या कर देगा physics कर देगा मैं सिर्फ sequence बता रहा हूं जाए दोनों का आउट पूट लेकर देगा दोनों का आउट पूट करने है डॉट राइट लाइट लाइन जाएगा मैं सब्जेक्टर देगा पर आपने कॉल किया कॉल करने के पता उर्फुट करोगे तो वो क्या हो जाएगा वेरियाबिल की बाइट चेंज हो गई हो गया दोनों है यह और यह दोनों कैसे नहीं समझ जाया है नहीं समझा ना ना यह इस इस सीक्वेंस में चलता है पहली ना इन रीट की दूसरी रहन पर आया है तीसरी लाइन पर इसने क्या किया my subject पर computer science पर save करा दिया तो अभी मेरे my subject की value क्या है computer science computer science तो जब मैं console और right hand मतला output करूँगा my subject तो my subject की value क्या थी computer science तो में इस scheme पर computer science आ गया फिर मैंने call test 1 किया call test 1 में चले गया तो test 1 में हमने क्या किया था my subject की value क्या कर दीती physics तो अब my subject की value अब क्या हो चुकी है physics हो गई है जी जब मैं उसको output करूँगा तो अब my subject की value क्या है physics तो वह physics output हो जाएगी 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 क्या ये बात क्लियर है क्या थी, computer science सहीद पर जब मैं यहाँ गया तो call test 1 गया, test 1 क्या कर रहा था, my subject की value मैं physics को safe कर रहा था तो my subject की value क्या हो गई physics हो गई, तो अब जब मैं यहाँ पर output my subject करूँगा तो my subject की value क्या है, physics, यह से वह सिर्फ क्या है procedure को call किया, तो उसमें इस global variable की value change कर दी, इसी वज़ा से हम global variable बनाना अच्छी practice नहीं समझते क्योंकि इसको कोई भी access कर सकता है, within a program तो इसमें privacy के यहां कह सकते हो data confidentiality के जो होते हैं, मसले आ जाते हैं, value में गड़बर आ जाती है, क्योंकि कोई भी, हर कोई इसको use कर सकता है, तो वो कोई भी, कभी भी इसकी value change कर देगा, तो हम जारत तो कोशिश कर दें कि हम local variables बनाए, professional practice की बात कर दो, यहां पर तो जो examiner आपको बोलेगा आपको वो करना है, is it clear मतब इदर एक question था कि अगर यह काम से मतब सेम होता अगर हम दो cut variables बनाते हैं, दो दफ़ा, my subject को, मतलब एक main के लिए और एक test के लिए, नई बीटा, अब देखो, मसला यहां आता, अगर मैं local variable बनाते हैं, हम, तो मसला क्या आता, उसको चलो देख तो, मसला से यहां आता, कि my subject को मैं यहां पर output नहीं कर सकता था, वज़ा किया है, जब मैं यहां पर my subject की value का output करता, तो यह कौन से हले my subject की value को लेकर आता, नहीं, अगर हम यूं करते थे, कि एक के, एक को my subject कर दें और दूसरे को my subject one कर दें, तो फिर काम से हम होता, नहीं न, बेटा, बात, देखो, मैं यह कह रहा हूं कि मैं main के इन उसको पर output नहीं कर वा सकता था, मुझे फिर output line यहीं पर लिखनी पड़ती, क्यूंकि लोकल था न, लोकल को तो यहीं पर access कर सकता होंगा है, test one के अंदर, उसको main में कैसे लेगा होंगा है, नहीं बात समझे, नहीं, मैंने का, dim, main variable, main variable, as, string, और मैंने main variable की value कर दी, main procedure, ठीक है, इसको रादर है, my subject पर भी, यहां पहरूं कह रहे हो, मैंने बनाया, dim, main, var1, as, string, और main, var1 की value मैंने कर दी, test procedure, अब तुम कह रहे हो, मैं call करने के बाद, यहां, पहले एक दफा आउट्पुट किया, console, dot, right line, main, var, और तुम कह रहे हो, मैं यहां पर क्या लिखूं, console, dot, right line, main, var, main var1 आए गई नहीं यहां पर, यहीं तो समझा रहा हूं, क्यों, local variable है न, within a procedure यह function यूज किया जा सकता है, जो main var1 है, वो सिर्फ कहां उट्पुट कर रहे हैं, मतलब यह मतलब हूँ हो न, क्या बीटा, मतलब हमने उसको call तो कर दिया, बट वो access नहीं कर पाएगा, call करने का मतलब होता है, उसको execute कर दिया, उसमें से data लेकर नहीं आता है, वो खुद उसके पास चले जाता है, उसमें जो जो काम है, वो काम करके आ जाएगा, access करने के लिए तो मुझे यहां पे, यहां तो global बनाना पड़ेगा, ताके वो हर procedure में use किया जा सके, लोकल में तो में उसके पास जाई नहीं सकता ना, तो में उसकी value को छेड़ी नहीं सकता, जब तक जिसने test one नहीं लिखा है, वो उसकी value ना छेड़े है, अब clear हुआ? सबको clear है पिटा, इसमें किसी को कोई वसले है? मतलब clear हुआना कि main में execute नहीं हो पाएगा, main में execute हो सकता है, अगर call करूँ, लेकिन कब जब मैं इसको test one में लिखूँँगा, आउटपुट भी मुझे यहीं पर करवाना पिड़ेगा, तो कि, हाँ, अब जब मैं main में इसको call करूँगा तो खुद बाखुद आउटपुट हो जाएगा, मैं फिर main में यह console.rightline नहीं लिख पाऊँगा, आउटपुट नहीं कर पाऊँगो, मैं यह कहना शारता हुआएगा,